नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं एवनेस नियूज लाइप पर देखते हैं आज की कुछ खास खबरे जनता कर्फ्यू से जनता का इंकार कोरोना संक्रमन पर काबू पाने के लिए सोशल डिस्पेंसिंग का पालन ज़रूरी है अपुला में बढ़ते संक्रमन पर रोग के लिए पालक मंत्री ने सर्वद अलियर राजनितिक प्रतिनिधियों के साथ वी बैठक के बाद एक जुन से छे जुन तब छे दिवसियर जनता कर्फ्यू के पालन की अपिल की थी लेकिन कल पहले ही दिन लोग सडकों पर निकल पड़े कई प्रतिबंधित वस्तों की दुकाने भी खुल गई सीधे तोर पर जनता ने सडकों पर निकल कर जनता कर्फ्यू के पालन से इंकार कर दिया कोरोना संक्रमन पर काबू पाने की दुरुष्टी से जनता कर्फ्यू के पालन की पालक मत्री बच्चु कड़ू की अपिल बे असर साबित हुई बता दे कि अकुला में कोरोना पीडितों का आकड़ा 600 के पाल हो चुका है हर दिन नए मरीज सामने आ रहे हैं असे से अधिक शेत्रों को कंटेनमेंट जोन में बदला गया है एक दिन में कभी 42 तो कभी 72 तक नए मरीज सामने आ रहे हैं इसी कड़ी में 28 मैं को पालक मत्री बच्चु कड़ू और सर्वदेलिय राजनितिक प्रतिनीधियों के बीच बैठक में यह तई किया गया था कि 1-6 जुन तक जनता कर्फ्यू पर अमल किया जाएगा लेकिन पहले ही दिन लोग हजारों सेक्डों की संख्या में बाहर नजराने से मानों जैसे जनता कर्फ्यू की धजिया उड़ा रहे हो शाय जनता कर्फ्यू की अपील लोगों तक समय रहते प्रभावी धंग से नहीं पहुची कोरोना संक्रमन ने ले ली दो बुजर्ग महिलाव की जान संक्रमन की शुखला न तूट पाने से अकोला में कोरोना पीडितों की संख्या का आकड़ा निरंतर बढ़ रहा है तो वहीं दूसरी और गृतोकों की संख्या भी बढ़ रही है इसी के चलते कर्दो बुजर्ग उप्चारत महिलाव की मौत हो गई जिसकी वज़े से अब तक अकोला में 34 लोगों की मौत दर्श की गई है जबकि कुल 605 लोग कोरोना पीडित पाए जा चुके है अब आप हमारे चाल को एप पर भी देख सकते हैं प्लेस्टोर में जाकर MNS इंदी लिखे और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बुक पेच को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक, ट्वीटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं आप हमारे चाल को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसी यूट्यूब पर सब्सक्राब करना बिल्कुल भी न भूले फिलाल वक्त तो चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लॉटने के बाद देश और दुनिया की तवाँ बड़ी खबरे देख लिख लिख लिए बने रहें MNS News Live के साथ नमस्कार